फ्रेंड्स, होली की बहुत बहुत बधाई आप सभी लोगों को। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Prabha. मेरे चैनल Recipes with Prabha में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज बनाते हैं आलू भुजिया नमकीन। इस होली इसको ज़रूर बनाइए अपने मेहमानों के लिए, अपने दोस्तों के लिए। तो चलिए हम रेसिपी शुरू कर लेते हैं। हमने यहाँ पर मीडियम साइज़ के चार आलू लिए हैं। आलू हमने उबाल के छिलका उतार लिया है इनका। अब एक ग्रेटर लेते हैं और ग्रेटर से इसको ग्रेट कर लेते हैं ताकि इसमें लम्स बिल्कुल ना रहे। तो हमें आलू में गुठलियाँ बिल्कुल नहीं चाहिए, इसीलिए हमें इसे पहले ग्रेट कर लेना है एक ग्रेटर से। तो इस तरीके से हमने इसको ग्रेट कर लिया है चार आलू को। तो बाकी का पार्ट हम साइड कर देंगे। अभी हम इसमें बेसन ऐड कर देंगे। तो एक कटोरी बेसन लिया है हमने। अभी एक कटोरी बेसन हम और ऐड कर देंगे। तो कुल मिला के हमने दो कटोरी बेसन लिया है इसमें। एक कटोरी आलू था तो दो कटोरी हमने बेसन ले लिया है। अब इसमें मसाले ऐड कर देते हैं। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल कश्मीरी मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हमने इसमें काली मिर्च और आधा चम्मच हमने यहाँ पर आमचूर पाउडर लिया है। ये अजवाइन है, इसको पीस के रख लिया था तो इसको छान के हम इसको डाल देते हैं और मोटा वाला पार्ट साइड कर देते हैं। अभी हमने यहाँ पर कसूरी मेथी ली है, इसको भी छान लेते हैं। अब इसमें हम नमक ऐड कर देते हैं। तो एक चम्मच हमने इसमें नमक लिया है स्वाद अनुसार। इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप और इसमें मसाले ऐड कर सकते हो अपने हिसाब से। तो इनको हमें अच्छे से पहले मिक्स कर लेना है। पानी का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना है इसमें हमें। तो चम्मच से हम पहले इसको हल्का सा मिक्स कर लेंगे। अभी हम इसमें दो चम्मच ऑयल ऐड कर लेते हैं ताकि ये चिपके ना, इसीलिए हम इसमें ऑयल डाल देंगे और चम्मच को हटा के हाथों से हमें इसे अच्छे से मसल लेना है। जैसे हम आटा तैयार करते हैं उसी तरीके से हमें इसका एक डो लगा लेना है। तो इस तरीके से हमें इसका एक डो तैयार कर लेंगे हम। पानी बिल्कुल ना डालें इसमें, जो आलू में मॉइस्चर रहता है उसी से हमारा बेसन बन के तैयार हो जाएगा। ये देखिए, तो बीच में आप इसमें ऑयल भी लगा सकते हो हाथों में ताकि चिपके ना, क्योंकि आलू है चिपक जाता है और बेसन भी हाथों में चिपक जाता है। तो बीच में आप इसमें ऑयल लगा सकते हो हाथों में। तो इसको हम लंबाई में रोल कर लेते हैं थोड़ा सा और इसको हम साइड में रख देते हैं। अभी हमने यहाँ पर मशीन ली है नमकीन बनाने वाली। इसमें हम अंदर से ऑयल लगा देते हैं ताकि हमारा आलू और बेसन का स्टफ इसमें चिपके ना, क्योंकि ये चिपक जाता है, इसीलिए हमने इस पर तेल लगा लिया है। ये सांचे हैं नमकीन बनाने के तो हम मीडियम साइज़ का सांचा इस्तेमाल करेंगे। तो इसमें छः प्रकार के सांचे हैं तो मैं मीडियम साइज़ का लूँगी और ये बेसन को इसमें लंबाई में रोल आउट करके इसके अंदर डाल देती हूँ। मशीन के अंदर जितना एक बार में आएगा उतना ही डालेंगे हम। थोड़ा इसमें और डाल देती हूँ मैं। इस तरह से इसको अंदर से अंदर को दबा के हमें तैयार कर लेना है। तो इसका सांचा हमें उल्टा नहीं, सुल्टा लगाना है, ये उल्टा है तो इसको पलट के हमें इस तरीके से इसको बिठाना है और इसका ढक्कन बंद कर देंगे हम इसमें। ये देखिए, और मशीन को घुमा के ऐसे गोल घुमाने से नमकीन हमारी नीचे को उतरना शुरू हो जाएगी। अगर हम इसको उल्टा घुमाएँगे तो नमकीन आना बंद हो जाएगा इस तरीके से। तो अब हम गैस की ओर चलते हैं। तेल हमारा गर्म हो चुका है। अभी हम नमकीन उतार लेते हैं इसमें। तो हमें मशीन को गोलाई में घुमाना है इस तरीके से। इस तरीके से हम मशीन को घुमाते रहेंगे तो नमकीन हमारी नीचे आती रहेगी आसानी से। तो मशीन से बनाना बहुत आसान है। उल्टा घुमाएँगे तो नमकीन आना बंद हो जाएगा। तो जब तक इसमें बबल्स उड़ते रहेंगे, हमें इसे अभी पलटना नहीं है, बबल्स कम हो जाएँगे तो हम इसको पलट देंगे। देखिए तो हम इसे पलट देते हैं। दो मिनट में नमकीन बन के तैयार हो जाएगी। तो हाई फ्लेम में ही करना है हमें। तो इसको निकाल देते हैं हम, दूसरा बैच तैयार कर लेते हैं। तो इसी तरीके से हमें मशीन को गोल घुमाना है। आपके पास जो भी मशीन है, आप उससे बना के इसको तैयार कर सकते हो। तो इसी तरीके से हमें सारी आलू भुजिया तैयार कर लेनी है। तो मशीन को उल्टा घुमाएँगे तो नमकीन आना बंद हो जाएगा। तो सारी नमकीन हम पहले तैयार कर लेते हैं। बहुत ही easy recipe है, आसान तरीके से बन के तैयार हो जाएगी। तो इस होली इसको ज़रूर बनाइए, अपने दोस्तों को, अपने मेहमानों को खिलाइए, अपने बच्चों को खिलाइए, खुद खाइए। तो इसको हम पलट देते हैं। इसमें बबल्स आना कम हो चुका है, देखिए। तो एक साइड से ये तैयार है। अभी हम इसको पलट देते हैं। तो इसी तरीके से नमकीन हम बना के तैयार कर लेते हैं और इसको निकाल के साइड कर लेते हैं। दूसरा बैच भी हम निकाल के रख लेते हैं। तो ये देखिए, ढेर सारी नमकीन हमारी बन के तैयार हो गई है। अभी हम इसको एक प्लेट में रख के, ये देखिए, हल्का सा हाथ फेरो इसके ऊपर, ये टूटना शुरू हो जाएगा, ईजिली टूट जाती हैं। तो आप इनको तोड़ के एक डब्बे में रख सकते हो। ये देखिए तो ढेर सारी नमकीन हमारी बन के तैयार हो रखी है। I hope आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और कमेंट ज़रूर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। बगल में बेल आइकन का बटन है, उसे ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो ढेर सारी आलू भुजिया हमारी बन के तैयार हो रखी है, तो ज़रूर बनाइए इस होली। आप होली पे भी बना सकते हो।
किसी फेस्टिवल में भी बना के तैयार कर सकते हो। चाय नाश्ते के साथ आप इसको ज़रूर खाइए। तो मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।